दोस्तों, आंख हमारे शरीर का एक अहम हिस्सा होता है जो हमारे जीवन को दुनिया के हर एक रंग से भर देता है। इसलिए आंखों की देखभाल करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। लेकिन समय के साथ-साथ आंखों का कमजोर होना एक आम बात हो गई है। लेकिन आजकल कम उम्र के लोगों में भी आंखों की रोशनी कम होने की समस्या जो है देखने को मिल रही है, जिसका सबसे बड़ा कारण है स्क्रीन टाइम का बढ़ना। छोटे बच्चे से लगाए बड़ों तक जो है मोबाइल और लैपटॉप का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करना इस समस्या का मुख्य कारण बन गया है। इससे उनकी आंखों की रोशनी कमजोर हो गई है, जिसका इलाज करने के लिए वो बहुत सारी मल्टीपल विटामिन और दवाओं का इस्तेमाल करते हैं, जो फायदे के साथ-साथ कई मामलों में शरीर के लिए हानिकारक भी हो सकता है। लेकिन ऐसे में हम आपको कुछ ऐसे आयुर्वेदिक उपायों के बारे में बताने वाले हैं जिसका इस्तेमाल करके आप जो है आसानी से अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं और उसको स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहें। आइए दोस्तों, हम लोग आगे समझते हैं। सबसे पहले है आंवले के जूस का सेवन। आंवला हमारे स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद तो होता ही है, साथ ही हमारे आंखों के रोशनी को भी बढ़ाने के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। आंवले में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। ऐसे में आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए प्रतिदिन आंवले का जूस का सेवन कर सकते हैं, जिससे आपकी आंखें तेज होंगी और रेटिना भी सही तरीके से काम करती रहेगी। इसके अलावा और भी बहुत सारे फायदे होते हैं। पूरे फायदे जानने के लिए इस पर मैंने वीडियो दे रखा है, चाहे तो जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा बादाम का उपयोग, बादाम भी हमारे आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए काफी लाभकारी होता है। बादाम में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन ई जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो आंखों की रोशनी को तेज करने का काम करते हैं। अगर ज्यादा स्क्रीनिंग करने से आपके आंखों की रोशनी कमजोर हो रही है तो आप अपने आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए रोजाना बादाम का सेवन कर सकते हैं, यह आपके आंखों के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। इसके अलावा गुलाब जल का उपयोग, आयुर्वेद में गुलाब जल को हमारे आंखों के लिए बहुत ही फायदेमंद बताया गया है। गुलाब जल आंखों की गंदगी को साफ करके उसे ठंडक देने का काम करता है। इसका उपयोग आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल करने के लिए दो कॉटन के टुकड़े लें और उसे गुलाब जल में अच्छे से भिगो दें। अब इसे जो है अपने आंखों पर कुछ देर के लिए रखें, यानी ढक करके रखें, बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलेगा, बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके अलावा त्रिफला घृत, इसका उपयोग आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए, आंखों को स्वस्थ रखने के लिए त्रिफला घृत भी जो है बहुत ही सटीक आयुर्वेदिक औषधि है। नियमित रूप से इसका सेवन हमारी आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए बहुत ही बेहतरीन फायदा करता है। इसके लिए एक गिलास दूध में थोड़ा सा त्रिफला घृत को जो है मिलाकर नियमित रूप से रोज सुबह इसका सेवन करने से आपके स्वास्थ्य के लिए, ओवरऑल पूरे स्वास्थ्य के लिए और साथ में आपके आंखों के लिए बहुत ही अच्छा फायदा करता है। इसका सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा नियमित व्यायाम जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है, जैसे व्यायाम हमारे शरीर स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, वैसे ही आंखों के लिए भी कुछ व्यायाम हैं, वो आंखों को स्वस्थ और लचीला बनाने के लिए काम करते हैं। इस व्यायाम को करने के लिए आप अपनी आंखों को बंद करें, फिर आंखों को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं। उसके बाद आंखों को थोड़ा आराम दें और फिर थोड़ी देर आंखें खोलें।
और बंद करें, क्योंकि इससे आपकी आंखों को बहुत ही आराम मिलेगा। ऐसा करने से आंखों में रक्त प्रवाह बढ़ेगा, जिसके कारण एकाग्रता भी बढ़ेगी। इसको आप जो है दिन में दो बार कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये थे आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए और ज्यादा दिनों तक, ज्यादा उम्र तक स्वस्थ रखने के तरीके, जो बिल्कुल भी घरेलू है, आराम से आप लोग कर सकते हैं और आप अपने आंखों को स्वस्थ रख सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट की अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।